हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। rajasthan पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से vacancy आई है सरकारी PERMANENT GOVT job की। दो नए विज्ञापन की बात करेंगे, अलग-अलग पोस्ट है, आयु, वेतन, योग्यता, चयन प्रक्रिया क्या रहेगी, complete नोटिफिकेशन में हम देखेंगे, जो कि 28 फरवरी यानी कल की ही date में जारी किया गया है। सभी राज्यों के कैंडिडेट बिल्कुल आवेदन कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं सारी चीजें। rajasthan लोक सेवा आयोग, जिसमें इंपॉर्टेंट लिंक्स में आप नीचे देखेंगे रिक्रूटमेंट एडवर्टीजमेंट, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। दोनों ही विज्ञापन आप लोगों को देखने को मिलेंगे। विस्तृत विज्ञापन जो जारी किया गया है, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि 28 फरवरी 2024 को विस्तृत विज्ञापन जारी किया गया है। rajasthan लोक सेवा आयोग अजमेर की तरफ से कृषि अधिकारी एग्रीकल्चर ऑफिसर के कुल 25 पदों पर ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। पद स्थायी है एवं विभाग से प्राप्त कुल रिक्त पदों की संख्या में कमी या वृद्धि की जा सकती है। तो यहाँ पर एग्रीकल्चर ऑफिसर के कुल 25 पदों पर vacancy जारी की गई है, जिसमें एमएससी एग्रीकल्चर या फिर एमएससी हॉर्टिकल्चर से अगर आपने किया है तो आप यहाँ पर बिल्कुल एलिजिबल हैं। बस इतना ही मांगा गया है। हिंदी, अ, में जो है देवनागरी लिपि, हिंदी आपको लिखनी आनी चाहिए देवनागरी लिपि में, और rajasthan कल्चर का थोड़ा नॉलेज होना चाहिए। पे मैट्रिक की अगर हम बात करें तो लेवल 14 काफी अधिक जो है salary रहेगी। लेवल 14 के अकॉर्डिंग salary यहाँ पर आपको मिलने वाली है। आयु सीमा 20 से लेकर 40 वर्ष तक की यहाँ पर कही गई है। आयु सीमा में छूट जो है यहाँ पर rajasthan राज्य के अभ्यर्थियों को ही मिलेगा। rajasthan राज्य की अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग और ईडब्ल्यूएस वर्ग के पुरुष, पुरुष वर्ग को जो है 5 वर्ष की छूट है, वहीं पर महिला वर्ग को 10 वर्ष की छूट दी गई है। सामान्य वर्ग की जो महिला है उसे 5 वर्ष की छूट दी जाती है। विधवा एवं विच्छिन्न विवाह महिला की जो है कोई भी, अ, सीमा नहीं, आयु सीमा नहीं है, अपर एज लिमिट जो है वो नहीं है, कितनी भी उम्र हो एलिजिबल है। उसके बाद जो है यहाँ पर चयन प्रक्रिया कैसे रहेगी, तो लिखा है कि चयन लिखित परीक्षा के माध्यम से होगा। परीक्षा स्थान एवं तिथि के संबंध में यथा समय सूचित कर दिया जाएगा। आवेदन की जो तिथि है 7 मार्च से लेकर 5 अप्रैल तक रहेगी। ये आपको ध्यान में रखना है जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते हैं, और अदर स्टेट के कैंडिडेट भी जो है बिल्कुल एलिजिबल हैं। फीस यहाँ पर जनरल कैटेगरी की छह सौ रुपये है। उसके बाद जो है जो आरक्षित वर्ग है चार सौ रुपये है, दिव्यांगजन के भी चार सौ रुपये हैं। अब दूसरा जो है एडवर्टीजमेंट देख लेते हैं, जो कि कल की date में ही जारी किया गया 28 फरवरी 2024, जिसमें जनसंपर्क अधिकारी पब्लिक रिलेशन ऑफिसर के कुल 6 पदों की जो है vacancy है, पद पूर्णतः स्थायी है। यहाँ पर जो है शैक्षणिक योग्यता, अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया है हिंदी या इंग्लिश विषय में, ध्यान दें अगर आप पीजी हैं, पोस्ट ग्रेजुएट हैं हिंदी या इंग्लिश विषय में, साथ में आपने तीन साल का अनुभव जर्नलिज्म में राष्ट्रीय या राज्य स्तर पर अगर आपने लिया है तो आप बिल्कुल एलिजिबल हैं, ठीक है। अगर आपके पास डिग्री है और पाँच साल का अनुभव है जर्नलिज्म में नेशनल या स्टेट लेवल पर, तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। salary यहाँ पर लेवल 12 के अकॉर्डिंग आपकी रहने वाली है। आयु सीमा 21 से लेकर 40 वर्ष है और आयु सीमा में छूट जो हमने पिछले विज्ञापन में देखा वही रहने वाला है। अभी जो है अंतिम date हम देख लेते हैं, last date क्या रहने वाली है, तो 5 मार्च 2024 से ही जो है आवेदन स्टार्ट होंगे और 3 अप्रैल 2024 तक चलने वाले हैं। तो यहाँ पर भी जो है एक एग्जाम होगा, लिखित परीक्षा होगी और साथ में इंटरव्यू भी रहेगा, इसमें जो है इंटरव्यू भी रहेगा। तो अगर जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पर अप्लाई करने के लिए जो है लिंक आप लोगों को शेयर कर दिया जाएगा। अभी आपके पास समय है, एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो जाएँगे और पार्ट ए आपका जो है rajasthan का जीके पूछा जाएगा, पार्ट बी में आपका जो है सब्जेक्ट पूछा जाएगा, ठीक है। बाकी 15 मार्क्स का आपका इंटरव्यू रहेगा और टोटल 150 मार्क्स का जो है आपका रिटन एग्जाम होगा। और भी जो है आप लोग नोटिफिकेशन चेक कर लेंगे, नोटिफिकेशन में सारी चीजें दी हुई हैं, लिंक आप लोगों को शेयर कर दिया जाएगा। दोनों ही विज्ञापन जो है आप देख सकते हैं, ठीक है। सबसे पहले जो है मेन वेबसाइट पर आना है, rajasthan लोक सेवा आयोग rpsc की। उसके बाद रिक्रूटमेंट एडवर्टीजमेंट पर आप लोग क्लिक करेंगे। उसके बाद जो है यहाँ पर कल की ही date में दो नए विज्ञापन 28 फरवरी 2024 के हैं, एग्रीकल्चर ऑफिसर के एंड पब्लिक रिलेशन ऑफिसर के, तो ये आप देख सकते हैं। इसके साथ में ही librarian grade second school education department की तरफ से जो है vacancy आई है लाइब्रेरियन ग्रेड सेकंड की। तो जो कैंडिडेट को नहीं पता है तो बिल्कुल इसे भी जो है आप लोग ओपन करके देख सकते हैं। अगर आप एलिजिबल हैं तो फॉर्म अप्लाई करें। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही vacancy जो कि कैंडिडेट के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहती है और समय पर सूचना नहीं मिल पाती है। वीडियो के माध्यम से जो है बहुत सारे कैंडिडेट को job मिली है और आगे भी मिलती रहेगी। चैनल पर जो है रेगुलर रहें ताकि आप लोगों की अगर vacancy आती है, आवेदन की last date जो है ना निकल पाए और आप लोग समय पर उसे देख सकें, आवेदन कर सकें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.